हेलो दोस्तों वेलकम टू वानार फिटनेस कैसे हो सब बढ़िया दोस्तों आज को टॉपिक जो रहेगा वो कुछ काफी खास है स्पेशली जिनको वेट लॉस करना है तो दोस्तों चैनल पे आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब और लाइक तो आज को टॉपिक रहने वाला है जिनको वेट लॉस करना है या जिनको डाइबिटीज है क्या उनके लिए फ्रूट्स बेटर है वेट लॉस करने के लिए या डाइबिटीज इंसुलिन लेवर जो है स्पाइक होता है तो इस वीड़े पर मैं लेकिन काफी सारे लोग उसे जो है एकदम गलत फॉर्म में खाते हैं तो सही फॉर्म क्या है मैं आपको इस वीड़े में कवर करूंगा और कुछ ऐसे फ्रूट्स के नाम बताऊंगा जो उनको वेट लॉस करना है और जिनको डाइबिटीज है उनके लिए उनके लिए बिल क्यालरी अगर आप बर्न करके उतना क्यालरी इंटेक कर रहे हो तो कोई मतलब नहीं है आपको मालूम है कि पाइनेपल में राउंड अबाउट सत्रा ग्राम उसमें शुगर पाया जाता है एक कप में तो मेक शूर आप पाइनेपल का इंटेक ना करिए लेकिन एक कंडिशन है कि आप उसका इंटेक तभी करिएगा प्री वर्क आउट पोस्ट वर्क आउट उसका आपको इंटेक नहीं करना और वैसे अगर आप वेट लॉस पर डाइबिटीज पर तो शुगर का इंटेक कम से कमी रखिए चलते हैं हमारे फ्रूट नंबर दो के ऊपर वो है चेरी तो अब चलते हैं में फ्रूट नंबर थ्री के ऊपर वो है अनार पोमग्रनेट अनार में आप बिलीव नहीं करोगे दोस्तो चालीस ग्राम शुगर रहता है एक कप अगर आप नॉमल कप लोगे उसमें 40 ग्राम अपको शुगर मिलेगा दिन बर आपको दिन बर में आपको उसका आप इंटेक मत करिये 30-40 ग्राम दूसमें जो है शुगर होता है तो उसका भी आपको इंटेक नहीं करना है इस्पेशली एकसेस के बाद में अकर खाते भी हो थो थुड़ा खाना है क्योंकि फूट सब अच्छे होते हैं लेकिन राइट फॉर्म में खाना बहुत सही 25 ग्राम शुगर बहुत बड़ा अमांट है दोस्तों वह भी तो मेक शूर के आप उसका भी इंटेक ना करें अभी तो फलो का सीजन नहीं है जबी फलो का सीजन हो तो उसका इंटेक जैसे आप हफते में एक बार कर लीजिए या सुबह के टाइम कर लीजिए तो नो प्रब के लिए बेटर नहीं है तो मेक शूर कि आप बनाना का इंटेक कम से कम करिए और एक्सेस के बाद में तो बिल्कुल नहीं करना है और चलते हैं हमारे फिफ फ्रूट नमर शिक्स के ओपर वह है वाटरमेलन तो उसमें भी जो है वाटरमेलन में शुगर की मातरा काफी ज्या जो है आपकी जो इंसुलिन लेवल स्पाइक करता है तो वेट लॉस और डाइबटीज वालों के लिए तो में बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं ठीक है तो मैं तुरन तो कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा आप जाहिए अपना प्रोटीन इंटेक तो उसके बाद में आप उ तो आप ये चीज़ों का ध्यान रखिए और उससे आप फॉलो करिए तो दोस्तो बैसे आपके लिए वीडियो लेकर आते रहूंगा प्लीज लाइक शेर कॉमेंट और सब्सक्राइब तक के लिए दोस्तो गुडबाए